आज मैं बनाऊंगी आम की खट्टी मीठी अचार। इसको खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। इसका दोनों तरह की टेस्ट आता है इसमें, खट्टा भी और मीठा भी। तो एकदम देखिए कितना बढ़िया बन गया है। अगर आप भी इसी प्रोसेस में बनाएंगे तो आपका अचार भी पूरे साल तक रहेगा, कभी ख़राब नहीं होगा। तो वीडियो पूरा देखिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। नमस्कार, BhumisKitchenandlifestyle में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। लाइक शेयर ज़रूर करें वीडियो देखने के बाद। यहाँ पे आम मैंने 2 किलो लिया है। इसको धोने के बाद इसका डंठल काट लेना है। उसके बाद 2 पीसेस में मैंने काट लिया। इसके बाद 3-4 पीस इसका बारीक पीसेस में मतलब काट लेंगे। देखिए इसी साइज़ का हम काट लेंगे। आप चाहे तो इसका बड़ा साइज़ भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, आपको जिस साइज़ का पसंद है ऐसे। इसके बाद इसको हम धूप में सुखा लेंगे। अगर आप धूप में सुखाएंगे तो 3-4 घंटे के लिए सुखा दीजिए, या फिर रात भर या फिर पूरे दिन के लिए फैन के नीचे भी रखा रहने दीजिए। फैन के नीचे रखने से भी एक कॉटन टॉवल नीचे रख के उसके बाद धोने के बाद इसके उसको फैन के नीचे फैला दीजिए तो ये अपने आप सूख जाएगा। ज़रूरत नहीं है ज़्यादा धूप भी दिखाने के लिए। उसके बाद एक कंटेनर ले लेंगे, एक प्लास्टिक का जार ले लेंगे। आपके पास चीनी मिट्टी का बर्तन है तो उसमें बना सकते हैं, या फिर ग्लास का जो मिलता है जार उसमें भी बना सकते हैं। इसके बाद सूखने के बाद हम इसे जार में डाल देंगे। अभी हम इसमें नमक मिलाएंगे 2 चम्मच। तो आम जो है मैंने 2 किलो लिया था, तो इसमें मैं 2 बड़े चम्मच नमक मिलाऊंगी। इसके बाद हम 1 चम्मच हल्दी पाउडर मिलाएंगे और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए 1 से 1.5 चम्मच आपको हल्दी लेना है। तो आप इसी प्रोसेस में अगर बनाएंगे आप तो आपके अचार भी बहुत अच्छी बनेगी। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ढक्कन लगाने के बाद। अभी इसको ऐसे इस तरीके से पूरे आम में जैसे नमक और हल्दी लगा हुआ चाहिए, मतलब अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए नमक हल्दी आम के साथ। अभी इसको ऐसे रखा रहने दीजिए कम से कम 2 से 3 दिन के लिए। 2 से 3 दिन के बाद इसमें से पानी छोड़ देगा नमक जो हमने डाला है। उसके बाद पानी को जो है ड्रेन करके धूप में आपको एक दिन के लिए सुखाना है।
अभी हम इसके लिए अचार का मसाला बनाएंगे। और अचार मसाला बनाने के लिए मैंने एक वीडियो पहले से अपलोड कर दी, कर चुकी हूँ, तो इसका वीडियो का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर लीजिए। सारे जो INGREDIENTS है सबको भूनने के बाद थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद हम इसमें ग्राइंडर जार में ऐसे दरदरा पीस लेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने इसका पूरा जो INGREDIENTS है और बनाने का तरीका मैं इसमें बहुत कम दिखाई हूँ। तो अभी सारे मसाले को भूनने के बाद इसको दरदरा पीस लेना है। तो पूरा वीडियो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स का लिंक है उसमें आप दबा के देख सकते हैं अचार मसाला। तो उसमें मैंने INGREDIENTS का लिस्ट भी दे दिया है, तो आप आराम से वहाँ, वहाँ पर जाके इस अचार मसाले को बना सकते हैं। आप इस मसाले को चाहे अचार में डाल सकते हैं या फिर अचारी सब्जियां में भी डाल करके खा सकते हैं। तो अभी जो है एक कढ़ाई में हम 300 ml तेल, सरसों का तेल गरम कर लेंगे। एकदम धुआं उड़ने तक गरम करना है। उसके बाद इसमें ठंडा होने के बाद रख देंगे एक कटोरी में और इसमें हम एक चम्मच हींग मिलाएंगे। मैं ये वाला एलजी कंपनी का हींग ले रही हूँ, आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। एक चम्मच हींग इसमें मिलाएंगे। अभी तेल थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। एक बार फुल गर्म करने के बाद इसको ठंडा कर लीजिए। अभी देखिए हमारा आम जो हल्दी और नमक में मिलाया हुआ, एक दिन के लिए मैंने सुखा दिया था धूप में, तो थोड़ा सा सिकुड़ गया है। इसमें मैं 400 ग्राम जो है गुड़ डाल रही हूँ। 2 kg आम है, 2 kg आम के लिए मैंने 400 ग्राम गुड़ लिया है। तो आप इसका भी पूरा लिस्ट जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। अभी इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। आप चाहे तो तेल को बाद में भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं पहले से डाल रही हूँ। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप बाद में ही तेल डालें। अभी हमारा जो तैयार किया गया मसाला था, अचार का मसाला, इसमें हम डालेंगे। अभी अचार के मसाले के साथ हम इसमें मिक्स कर देंगे।
देखिए हम अचार अचार का मसाला जो है और गुड़ जो है ये डालने के बाद देखिए थोड़ा थोड़ा पानी छोड़ने लगा है आम से। तो इसको आप दो प्रोसेस में बना सकते हैं। पहला वाला प्रोसेस जो है ऐसे गुड़ और अचार मसाला मिला के दो तीन दिन के लिए या फिर चार पाँच दिन के लिए धूप में सुखा सकते हैं, धूप में ऐसे रख सकते हैं। उसके बाद आप तेल डालें या फिर इसका तुरंत आप खाना चाहते हैं, मतलब तुरंत बनाना चाहते हैं, धूप में नहीं सुखाना चाहें या फिर ऐसा कोई बादल वगैरह है या कोई प्रॉब्लम है, धूप का नहीं नहीं है, धूप नहीं आ रहा है, तो आप तुरंत भी इसका बना सकते हैं। तो अभी मैंने सारे मसाला डाल दिया है इसमें, अभी मिक्स कर चुकी हूँ मैं सभी मसाले को, तो एकदम कोट हो गया है आम के साथ। अभी मैं इंस्टेंट जैसे कैसे अचार बनाते हैं इसका मैं दिखाऊंगी। तो तेल जो है आप बाद में ही डालें, क्योंकि पहले से डालने से फिर हमें दोबारा तेल डालना ही पड़ता है। अभी गैस का फ्लेम ऑन करके सिर्फ एक से दो मिनट के लिए पकाना है इसको, जैसे कि गुड़ थोड़ा सा मेल्ट हो जाए उतना ही पकाना है। तो अभी देखिए लगातार ऐसे थोड़ा थोड़ा हिलाते हुए इसको गुड़ जैसे थोड़ा सा मेल्ट हो जाए इसी तरीके से आपको एक या दो मिनट के लिए ही पकाना है। ज़्यादा पकाएंगे तो हार्ड हो जाएगा अचार जो है। तो अभी देखिए गुड़ भी थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है, यहाँ से देखिए इस तरीके से। तो अभी आप टाइम ज़रूर देखिए, लगभग एक से दो मिनट के लिए ही पकाएं। अभी इसको गैस पर रखा रहने दीजिए, तो अपने आप जो है सारे मसाले के साथ मिक्स हो जाएगा। अभी मैंने ठंडा होने के लिए, पूरी तरह ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था, तो ठंडा हो चुका है। अभी हम इसमें लगभग दो से तीन बड़ा चम्मच सिरका डालेंगे। Vinegar, मैं चिली Vinegar डाल रही हूँ, आप कोई भी Vinegar डाल सकते हैं। तो लगभग दो से तीन बड़ा चम्मच जो है इसमें Vinegar डालना है। उसके बाद इसमें मिक्स कर देंगे इसको। तो सिरका जो है इसको डालने से दो तीन तरह की फ़ायदा होता है। इससे जो है खट्टापन आता है और खटास लगता है, मतलब खट्टा टेस्ट आएगा। और हमारे आम के जो अचार है इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, मतलब इसको साले साल रखने के लिए, ख़राब नहीं होने के लिए मदद करता है। तो इसका सिरका जो, सिरका का काम जो है दो तरह की होता है। एक तो आम को, आम के अचार जो है बिना बिना प्रिजर्वेटिव की बहुत अच्छा सुरक्षित रखता है जब तक मतलब साल दो साल तक, जितना तक दिन तक आप खाना चाहें उतना दिन तक।
और इसका जो है गुड़ मैंने डाला है तो गुड़ का तो मीठा टेस्ट है और सिरका का थोड़ा सा खट्टा टेस्ट भी आ जाता है इसमें। अभी देखिए उसके बाद लेयरिंग करके आपको किसी भी कांच के बोतल में डालना है या फिर चीनी मिट्टी बर्तन के में ही डालें। आप कोई भी अचार बना रहे हैं तो चीनी मिट्टी का बर्तन या फिर ग्लास का बोतल में डालें। अभी इसको लेयरिंग कर देना है, नीचे से एक लेयर तेल डाल देना है गरम करके, उसके बाद अचार डालना है, उसके बाद फिर तेल डालना है, फिर अचार डालना है। इसी तरह से थोड़ा तेल डालें, थोड़ा अचार डालें, थोड़ा तेल डालें, थोड़ा अचार डालें, इसी तरह से आपको पूरे जार में भर देना है। उसके बाद ऊपर से भी तेल डालें। तो इसको मैंने इस तरह से स्टोर कर लिया है। आप इसी तरह से स्टोर करके बहुत दिनों तक आम के अचार को सुरक्षित रख पाएंगे और जब मन चाहे तब खा पाएंगे। तो देखिए तेल जो है ऊपर तक आ गया है। ये अचार बनने के बाद लगभग छः से सात दिन के बाद मैं दिखा रही हूँ आपको, एकदम सॉफ्ट बन गया है। चार पाँच दिन या फिर एक हफ्ते के अंदर ही अचार खाने के लिए तैयार हो जाता है। इसी प्रोसेस में आप ज़रूर बनाइए। अगर आपको इसमें भी कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मुझे लिख करके पूछ सकते हैं।